हेलो दोस्तों, I am doctor Suhel Dalal from Surat गुजरात। Doctor Dalal Ayurveda हमारे यूट्यूब चैनल में आप सब लोगों का स्वागत है। आज मैं आपके सामने बात करने वाला हूँ बहुत ही कॉमनली देखे जाने वाले प्रॉब्लम cervical spondylosis के बारे में। इसे Cervical Spondylosis भी कहा जाता है और सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस भी कहा जाता है। सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस के बारे में शायद आप लोगों ने सुना होगा। सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस का मतलब होता है गर्दन में जकड़न आ जाना। आपने काफ़ी लोगों को सुना होगा कि मुझे चक्कर आ रहे हैं, गर्दन में जकड़ाहट महसूस हो रही है। ज़्यादातर हमारे पास जब Cervical Spondylosis के पेशेंट आते हैं तो उन लोगों को कॉमनली तकलीफ़ ये देखी जाती है कि उनको जब सो के खड़े उठते खड़े होते हैं, बैठते हैं तो उनको चक्कर आते हैं, गर्दन जो है वो जकड़ जाती है, ऊपर की तरफ देखने से या नीचे की तरफ देखने से चक्कर आते हैं, गर्दन राइट या लेफ्ट में ट्विस्ट नहीं होती है। उसके अलावा हाथों में आर्म्स से लेके फिंगर्स तक उसमें पेन आता है और नमनेस फील होता है, खालीपना भी महसूस होता है। और अगर इसकी Cervical Spondylosis बहुत लंबे समय तक चलता है तो फिर मसल्स में वीकनेस भी आ जाती है। तो दोस्तों, Cervical Spondylosis जो है वो आजकल देखा जाने वाला एक बहुत ही कॉमन डिसीज़ है। और Cervical Spondylosis क्यों होता है, मॉडर्न साइंस के अनुसार अगर हम देखने जाएं तो Cervical Spondylosis होने के कारण और आयुर्वेदा के अनुसार अगर हम देखें कि Cervical Spondylosis होने के कारण तो सिमिलर कारण है। ज़्यादा हैवी वजन उठा लेना, कोई चीज़ झटके से उठा लेना। जनरली क्या होता है, हमारी जो स्पाइन है जिसको हम मेरुदंड भी कहते हैं, जिसको हम करोड़रज्जु भी कहते हैं, उसमें तैंतीस मणके होते हैं, थर्टी थ्री वर्टिब्राज होते हैं, छोटे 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 वर्टिब्राज होते हैं जो एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक ऐसे करके होते हैं। अब हमारी जो गर्दन है उसमें जो वर्टिब्राज होते हैं उसको सर्वाइकल वर्टिब्राज बोलते हैं। उसके बाद थोरेसिक आएंगे, फिर लंबर आएंगे, फिर सेक्रम आएगा, कोकिक्स आएगा, ऐसे थर्टी थ्री होते हैं। और ये जो जितने भी हमारे वर्टिब्राज हैं उसके बीच में से एक नस निकलती है। दो दो वर्टिब्रा है, जैसे हमारी सर्वाइकल है, सर्वाइकल में सेवन वर्टिब्राज हैं। सर्वाइकल के जो दो वर्टिब्रा है उसके बीच में एक सॉफ्ट पदार्थ होता है जिसे हम इंटरवर्टिब्रल डिस्क बोलते हैं। जब ये इंटरवर्टिब्रल डिस्क जो होता है वो कुछ कारणों की वजह से कंप्रेस हो जाता है तो उसमें से निकलने वाला जो नस है, उसमें से निकलने वाला जो नर्व है वो कंप्रेस हो जाती है और वो नर्व कंप्रेस होने की वजह से हाथों में नमनेस आ जाती है, हाथों में पेन आता है, मसल्स में वीकनेस आती है, चक्कर आ सकते हैं और ऐसी काफ़ी सारी प्रॉब्लम लेके जब पेशेंट हमारे पास आते हैं तो हम उसे Cervical Spondylosis डायग्नोस करते हैं। Cervical Spondylosis का डायग्नोस करने के लिए आप डिजिटल एक्सरे या एमआरआई भी करवा सकते हैं, उससे ये ईजिली डायग्नोस हो सकता है। Cervical Spondylosis के पेशेंट को करना ये चाहिए कि उसको सर्वाइकल कॉलर पहनना चाहिए ताकि उसकी जो वर्टिब्रा जो बीच में कंप्रेस हो रही है वो वर्टिब्रा जो है वो अपने नॉर्मल सिचुएशन में आ जाए और पेन कम हो जाएगा।
अगर आयुर्वेद की दृष्टि से हम देखने जाएं तो आयुर्वेद की दृष्टि से वायु के 80 प्रकार के जो रोग है उसके अंतर्गत ग्रीवाग्रह नाम का जो रोग है उसे Cervical Spondylosis हम कह सकते हैं। अब आयुर्वेद के हिसाब से वायु का कोई भी रोग जैसे कि ग्रीवाग्रह होता है या Cervical Spondylosis है तो वो कैसे होता है? कोई भी व्हीकल को लॉन्ग टाइम तक चलाना, बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग करना, कोई भी एक पोस्चर में कंटिन्यू बैठे रहना, जैसे आजकल कॉर्पोरेट लाइफस्टाइल में लोग कंप्यूटर के सामने, पीसी के सामने या क्लेरिकल जॉब करने वाले लोग जो हैं वो एक ही पोस्चर में बैठकर कंटिन्यूस काम करते हैं, या हाउस वाइफ्स हैं जो एक ही पोस्चर में बैठकर कंटिन्यूस काम करते हैं, गर्दन को नीचे झुका के कंटिन्यूस काम करते हैं, हाथों को ट्विस्ट करके कंटिन्यूस काम करते हैं। तो एक ही पोस्चर में कंटिन्यूस बैठने से, बहुत लॉन्ग टाइम ट्रैवलिंग करने से, या तो गर्दन में झटका लग जाने से, या ऐसी कोई भी गतिविधि की वजह से जब मन के दो सर्वाइकल सर्वाइकल के जो हमारे वर्टिब्राज हैं उसके बीच में इंटरवर्टिब्रल डिस्क में सूजन आ जाती है, वो कंप्रेस हो जाते हैं और उसकी वजह से ये रोग होता है। आयुर्वेद की दृष्टि से इसे ग्रीवाग्रह कहते हैं। इसमें अगर हम Cervical Spondylosis से पीड़ित हैं तो आयुर्वेद की बहुत सारी औषधियाँ ऐसी हैं कि जिससे हम Cervical Spondylosis से बहुत ही आसानी से ठीक और निजात पा सकते हैं। एक आयुर्वेद की औषधि के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा, महाराष्ट्रनादि काढ़ा। महाराष्ट्रनादि काढ़ा का सेवन आप 15 एम एल सुबह में और 15 एम एल शाम को खाली पेट पानी के साथ मिक्स करके कर सकते हैं। उसके अलावा उससे भी बेहतरीन औषधि रासना सप्तकम काढ़ा, इसका सेवन भी आप सुबह शाम 15-15 एम एल खानी खाली पेट कर सकते हैं। उसके बाद अगर पेन ज़्यादा है तो योगराज गूगल की दो दो गोली सुबह शाम खाने के बाद, या तो त्रयोदशांग गूगल की दो दो गोली खाना खाने के बाद आप ले सकते हैं। उसके साथ साथ क्या चीज़ों को हमें अवॉइड करना है, एक ही पोस्चर में बैठकर काम करना, ज़्यादा वजन उठाना और बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग करना, ये सारे चीज़ों को हमें अवॉइड करके चलना है। अपने खान पान की बात करें, हमने ऐसा भी देखा हुआ है कि Cervical Spondylosis स्ट्रेस की वजह से भी ज़्यादा बढ़ता है, तो स्ट्रेस को कम करना है और अपने खान पान में सात्विक और अच्छे खुराक का सेवन करना है। Cervical Spondylosis के लिए आयुर्वेदा की पंचकर्म ट्रीटमेंट में ग्रीवा बस्ती नाम की चिकित्सा भी बहुत ही ज़्यादा कारगर सिद्ध होती है। तो दोस्तों, Cervical Spondylosis से अगर आप पीड़ित हैं तो आप आयुर्वेद के द्वार पर आ सकते हैं और Cervical Spondylosis से निजात पा सकते हैं। Thank you very much, wish you all the best.
मैं मेरा नाम शीतल सोनी है। मुझे सर्वाइकल का प्रॉब्लम हुआ। मेरी नस यहाँ शोल्डर में दब गई थी, तो मैंने रिपोर्ट करवाया। फिर सर ने मुझे दवाई दी और कुछ लेप और सब दिया। तभी वो बहुत कंट्रोल में है। अभी मुझे दर्द नहीं हो रहा है। मेरे हाथों में भी स्वेलिंग आ रही थी, अभी वो भी नहीं हो रहा है और एकदम नॉर्मल हो रहा है। मेरा हाथ भी बराबर मूवमेंट कर रहा है। Thank you to mister Dalal.